देश में इस बार असामान्य मानसून का सीधा असर खरीफ फसलों के उत्पादन पर पड़ने वाला है, क्योंकि मानसून में कमी के कारण फसलों की बुआई का रकबा काफी कम हुआ है। इसके अलावा मानसून के असामान्य वितरण के कारण कई राज्यों में अधिक बारिश हो रही है। इसके कारण उन राज्यों में भी फसलों को काफी नुकसान पहुंचा है। कृषि विभाग के आंकड़ों के मुताबिक देश के किसान अभी भी धान की बुआई के लिए लक्ष्य से काफी पीछे चल रहे हैं और इसका सीधा असर धान की पैदावार पर होने वाला है। प्रमुख खाद्य फसलों की बात करें तो बाकी फसलों की बुआई का रकबा अब तक औसत रहा, पर देश में खरीफ की सबसे प्रमुख फसल धान की खेती के रकबे में बारह दशमलव चार फीसद की गिरावट आई है। हिंदुस्तान टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक लगातार छह साल तक रिकॉर्ड उत्पादन हासिल करने के बाद इस साल धान का उत्पादन कम होने वाला है। अनाज की बढ़ती कीमतों के बीच चावल के रकबे में कमी आई है और इसके चलते कीमतों में और तेजी आ सकती है, क्योंकि उत्पादन भी इस बार कम हुआ है। कृषि मंत्रालय द्वारा जारी आंकड़ों के मुताबिक इस साल देश में खरीफ फसलों की बुआई का रकबा पिछले साल के मुकाबले तीन दशमलव सात फीसदी पीछे है। पिछले साल सौ दशमलव एक मिलियन हेक्टेयर में खरीफ फसलों की खेती हुई थी, जबकि इस साल यह क्षेत्रफल घटकर छियानवे दशमलव तीन हेक्टेयर रह गया है। इस साल देश में बेहतर फसल उत्पादन हासिल करना इसलिए जरूरी है क्योंकि विश्व में अभी खाद्य संकट का दौर चल रहा है। ऐसे में अच्छी पैदावार होने के से ग्रामीण क्षेत्र में किसानों की कमाई बढ़ती है, ग्रामीण क्षेत्र में खर्च करने की क्षमता बढ़ सकती है, इससे अर्थव्यवस्था को मजबूती मिल सकती है। वहीं धान के अलावा अन्य फसलों की बात करें तो दलहनी फसलों के रकबे में चार फीसद की गिरावट दर्ज की गई है। हालांकि तिलहन का रकबा पिछले साल की तुलना में थोड़ा ही कम है। देश अपनी जरूरतों के दो तिहाई खाद्य तेल का आयात करता है, जबकि दालों की घरेलू मांग का सोलह फीसदी आयात के जरिए पूरा किया जाता है। वहीं कर्नाटक, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में भारी बारिश ने अरहर की बुआई को प्रभावित कर दिया है, जो दलहन की एक प्रमुख फसल है, जिसका कुल क्षेत्रफल चार दशमलव दो मिलियन हेक्टेयर है। देश में फसलों की सबसे अधिक पैदावार खरीफ सीजन में होती है, जो कि जून से सितंबर तक चलती है। इस मौसम में अधिकांश खेती बरसाती पानी पर निर्भर करती है, पर इस बार स्थिति कुछ अलग है। जून और जुलाई के महीने में इस साल अधिकांश फसल उत्पादन राज्यों में बारिश बेहद कम हुई है। इसके कारण धान की बुआई धीमी रही। और वर्षा की कमी की बात करें तो पूर्वी राज्यों में सोलह फीसद तक वर्षा कम देखने को मिली है, जबकि दक्षिणी राज्यों में सैंतीस फीसद अधिक गिरावट दर्ज की गई है। Bureau report, Market Times T V.